ये हमारा प्लेन भी उड़ गया।
अभी तक की इस सीरीज़ में आपने देखा कि 48 घंटे और 4 फ्लाइट्स लेके मैं पहुंचा था कॉर्वो नाम के इस रिमोटेस्ट यूरोपियन आइलैंड पे, जहां टूरिस्ट के लिए कुछ खासी सुविधाएं हैं नहीं।
ये वही प्लेन है जिसमें मैं आया था।
अगर हैं तो काफ़ी महंगी है, क्योंकि यहाँ सिर्फ चंद महंगे लोग ही आने का जिगरा रखते हैं। ऐसे में क्या करेगा ये बजट indian traveler जो बिल्कुल पैसे खर्चने के मूड में नहीं है? आइए जानते हैं आज के वीडियो में। तो europe के सबसे रिमोट आइलैंड के एयरपोर्ट से जैसे ही मैं बाहर निकलता हूं तो एक कैंपिंग साइट का बोर्ड दिखाई देता है, जिसको फॉलो करते हुए मैं पहुंच जाता हूं इस आइलैंड पे बनी एक इकलौती सरकारी टेंट लगाने की जगह पे।
रनवे की साइड पे आपको दिख रहा होगा, वो है हमारा आज का कैंपिंग स्पॉट, पहली कैंपिंग इस आइलैंड पे। तो आते ही सामान यहाँ पटक दिया था, लेकिन कुछ लोगों ने टेंट्स यहाँ पहले ही लगा रखे हैं। मुझे समझ में आया कि वहाँ कहीं लगाता हूँ ताकि हर टेंट से मेरी थोड़ी दूरी बराबर बराबर रहे, क्योंकि इधर भी टेंट है, इधर भी टेंट है, एक इधर भी टेंट है, 3 टेंट है अभी तक टोटल। और मैं सोच रहा हूँ कि इन दोनों के बीच में लगा देते हैं।
और फिर बिल्कुल समय ना वेस्ट करते हुए भाई लग गया काम पे।
तो ये अपना बैकपैक, सबसे पहले इसमें से टेंट निकालते हैं, क्योंकि सबसे पहले अपना घर बनाया जाएगा। घर बनाने के बाद फिर उसके अंदर की साज सज्जा और फिर खाने पीने के बारे में सोचा जाएगा।
अच्छा, जो ये टेंट लगा के रहने वाला जो पूरा सिस्टम है ना, इसके बारे में एक अलग से वीडियो लेके आऊँगा जिसमें डिटेल में बात करेंगे कि कैसे इस तरीके से आप भी ट्रैवल करके हज़ारों या फिर लाखों रुपए बचा सकते हो। चलो अब एक छत आ गई तो अब बात करते हैं मेरे आज के इस बसेरे की। ये है स्मॉलेस्ट आइलैंड ऑफ europe यानी corvo island, और ये है इसका एक छोटा सा इकलौता कैंपिंग ग्राउंड। एयरपोर्ट के रनवे से बिल्कुल साथ लोकेटेड ये पार्क मुझे ऑफर कर रहा है टेंट लगाने की साफ़ सुथरी और समतल जगह, खाना बनाने के लिए ओपन किचन, बर्तन धोने के लिए पानी, खाना खाने या चिल करने के लिए अम्ब्रेला टेबल्स, साफ़ सुथरे बाथरूम्स और टॉयलेट्स मेन और वुमेन के लिए अलग अलग, कपड़े सुखाने के लिए लगी ये तार, एक साथ जुड़ा हुआ बीच और बीच पर लगा ये वॉलीबॉल नेट, और हाँ कुछ लाइक माइंडेड पड़ोसी भी। ये तो काफ़ी ज़्यादा नहीं हो गया? अच्छा चलो ये बताओ कि अब पैसे कितने देने पड़ेंगे? 0 अंडा 0 0।
जस्ट अभी अभी शावर लेके आया एंड गेस what, भाई गर्म पानी, शावर में गर्म पानी कौन देता है ऐसे फ्री कैंपिंग ग्राउंड में आपको गर्म पानी, वो भी इतना बढ़िया शावर, कोई रोक टोक नहीं, कोई कुछ नहीं, मस्त नहाया आधे घंटे तक, आहा मज़ा ही आ गया।
लेकिन ऐसा कैसे पॉसिबल है, ये जानने के लिए मैंने आसपास थोड़ा और रिसर्च किया।
तो दोस्तों यहाँ पे एक बोर्ड लगा रखा है जिसपे इन्होंने बताया हुआ है कि यहाँ पे
और कैंपिंग साइट के पास में ही मुझे लगा मिलता है ये बोर्ड, जहाँ पे इन्होंने बताया था कि इस पूरे एरिया को बनाया है म्युनिसिपैलिटी ऑफ कॉर्वो ने।
बनाया है म्युनिसिपैलिटी ऑफ कॉर्वो ने इसको डेडिकेशन किया है और इसको बनाने का मकसद हो गया यहाँ लिखा हुआ है कि वे साफ सुथरा रखने के लिए और साथ ही लोगों को इनवाइट करने के लिए बनाया है।
बनाने का रीज़न है इस पूरे आइलैंड को साफ़ सुथरा रखा जाए और इको टूरिज्म को बढ़ावा दिया जाए। अच्छा, बात करें पैसे की तो पूरे प्रोजेक्ट की कॉस्टिंग आई 51,000 यूरो, जिसमें से मेजर पार्ट दिया यूरोपियन यूनियन ने 37,000 यूरो और बाकी का बचा हुआ लोकल डिपार्टमेंट से आया।
बाकी बात करें ये पैसे की, तो पैसे यहाँ पे लगाए लगे हैं 57,486 यूरो।
खर्चा तो खूब किया है और यही रीज़न है कि रोज़ाना 2 पोर्टुगीज़ लोग यहाँ आते हैं इस पूरे एरिया की साफ़ सफाई और देखभाल करने के लिए।
और
वैसे तो मैं खाना बनाने का सब सामान अपने साथ लेके आया था, लेकिन एयरलाइंस के रूल के हिसाब से पैसेंजर्स गैस सिलेंडर प्लेन में कैरी नहीं कर सकते हैं और इस छोटे आइलैंड पे कैंपिंग सिलेंडर ढूंढना नामुमकिन था।
ऐसा नहीं कि मैंने ट्राई ही नहीं किया, बाकायदा भाई गया था मार्केट में, लेकिन संडे करके यहाँ की इकलौती दुकान बंद मिली तो एक कैफ़े में बर्गर खा के वापस आ गया, सो that बिना सिलेंडर के खाना बनाने का जुगाड़ कर सके। अब सिलेंडर नहीं तो लकड़ियों का जुगाड़ करने में निकल जाता हूँ आसपास के खेतों में। अभी लकड़ियाँ ढूंढ ही रहा होता हूँ कि कुछ इंटरेस्टिंग दिख जाता है।
इधर एक ये बोट खड़ी हुई है जिस पे लिखा हुआ है पेरोला the Corvo. ये साइड तो फिर भी ठीक है, कोई इसमें वो बात नहीं है, लेकिन अगर मैं इसके इस साइड पे आता हूँ तो यहाँ पे मेरे को क्या दिखा, ये देखो क्या मस्त है एक ये डिज़ाइन बना रखा है, आर्टिस्टिक डिज़ाइन बना रखा है। I think किसी लोकल लोगों ने बनाया हुआ है और यहाँ पे नाम भी लिखा हुआ है बोर्दालो 2। एकदम से आगे मेरे को तो शौक लगा, मैं कहा भाई ये क्या सीन है।
थोड़ी मशक्क़त के बाद मुझे कुछ लकड़ियाँ मिल तो जाती हैं, जिनको लेके मैं अपने टेंट के पीछे छुपा देता हूँ।
अभी के लिए इन सब लकड़ियों को यहाँ टेंट के पीछे इकट्ठा कर देते हैं, फिर इससे बनाएंगे हम डिनर। तो अब प्लान है यहाँ पे अपना डिनर बनाने की। आज के डिनर में बनेगी, चलो अभी आपको बताता हूँ, उसका थोड़ा सरप्राइज़ रहेगा। ये लकड़ी जो हम वहाँ से तोड़ के लाए थे उसका मैंने इकट्ठा कर लिया यहाँ पे। और यहाँ कुछ पहले से भी हल्के हल्के अंगारे हैं शायद, जो पिछला कुछ यहाँ पे और भी लोग रुके हुए हैं और जो यहाँ पार्टी करने लोग आए हुए हैं, लोकल पोर्टुगीज़ लोग, वो आग छोड़ गए हैं। तो बाकी इससे थोड़ा सा सामान अपना यहाँ रखा हुआ है जो हमारा खाना बनेगा। मैगी अपनी इस पैकेट के अंदर है, थोड़े से कागज़ गत्ते भी लेके आया हूँ। आज कोशिश करते हैं इससे हम अगर खाना बना पाएँ और आज की हमारा दाल रोटी हमारी मैगी चल पाए। तो आग तो बढ़िया जल गई है, उम्मीद करता हूँ कि इस बार हमारी मैगी बन जाए। बाकी नीचे मैंने एक एल्यूमिनियम फॉइल पड़ा था, ये ऑलरेडी यही लगा दिया है ताकि हमारा जो बर्तन है ये ना जल जाए। बाकी ये पड़ी अपनी मैगी, 2 पैकेट बनाते हैं, ब्रेड अपने पास है, काम बन जाएगा। तो एक गुड न्यूज़ है, ये अपना टेंट है और खाना हो गया तैयार। कुछ ज़्यादा लजीज चीज़ें तो नहीं बना पाया, लेकिन अभी बनी है मैगी, क्योंकि मैगी के पैकेट में बहुत सारे अपने साथ लेके आया था। साथ में ये होगी ब्रेड जो मैंने आज दोपहर में रेस्टोरेंट से ख़रीदा था। साथ में अपनी है शेज़वान चटनी, चिंकी, प्रमोशन नहीं कर रहा लेकिन पसंद इतनी है और ये अपना टेस्ट बना देती है। और साथ में है पचरंगा अचार, मिक्स अचार। तो इन सबको मिक्स करके आज का डिनर हो जाएगा। उसके बाद अपना एक अंदर बैठ के कोई मूवी शूवी देखते हैं और इसको बना देते हैं एक फुल फ्लेज थिएटर।
अगले दिन टाइम से तैयार होके मैं निकल जाता हूँ ये रहस्यमयी गांव देखने। बाहर निकलते ही मुझे पता लगता है कि इस गांव का कुछ तो है इंडियन कनेक्शन।
कारा दो इंडियाओं, ये एक पोर्टुगीज़ वर्ड है जिसका इंग्लिश में मीनिंग होता है इंडियन फेस, या फिर इसको कहो फेस ऑफ इंडियन।
और वही सच्चाई की खोज करने सबसे पहले मैं पहुंचता हूँ एयरपोर्ट। एयरपोर्ट भी कोई ऐसा वैसा नहीं, क्योंकि ये है
और ये है europe का सबसे छोटा एयरपोर्ट, एरोगारे दो कॉर्वो।
ये टाइम किस्मत साथ देती है और एयरपोर्ट पहुंचते ही एक एयरप्लेन आने की आवाज़ सुनाई देती है। तो अपने प्लेन स्पॉटिंग के शौक़ को पूरा करने के लिए एक ऐसी जगह पहुंचता हूं जहां से नज़ारे अच्छे से कैप्चर कर पाऊं।
इस आइलैंड के छोटे साइज़ और कम पॉपुलेशन के चलते यहाँ रोज़ाना सिर्फ 2 ही फ़्लाइट्स आती हैं। साथ ही टूरिस्ट भी यहाँ ना के बराबर ही आते हैं, क्योंकि पहले तो यहाँ पहुँचना एक्सपेंसिव है, दूसरा यहाँ होटल्स बहुत कम और बहुत महंगे मिलते हैं, और तीसरा हर किसी में हमारी तरह चुल नहीं होती है। एनीवेज, जब तक सब सवारियाँ उतर नहीं जाती तब तक मैं खड़ा हुआ इस प्लेन को और इस एयरपोर्ट को देखता ही रहता हूँ, लेकिन फिर हिम्मत करके आगे बढ़ता हूँ इस आइलैंड के राज जानने।
ठीक एयरपोर्ट के नीचे ही प्लेन भी अभी खड़ा हुआ है। ये नीचे है यहाँ का गैस स्टेशन, जहाँ से अपने LPG और PNG के सिलेंडर रिफिल करा सकते हैं। गैल्प का स्टेशन है ये, छोटा सा एकमात्र स्टेशन। इस सिलेंडर स्टेशन के बगल में ही यहाँ की सिमेट्री है, आप देख पा रहे होगे यहाँ पे कुछ कब्र बनी हुई है। फिर ये सिमेट्री के बिल्कुल ही अपोजिट साइड पे ही है यहाँ का पेट्रोल स्टेशन। सिर्फ एक ही पेट्रोल स्टेशन है, ये छोटा सा पेट्रोल स्टेशन गैल्प का। बाकायदा यहाँ पे रेट भी लिखे हुए हैं, ये देख लो और हिसाब लगा लो अपने आप। और ये पेट्रोल स्टेशन के बिल्कुल ही बगल में ही है यहाँ का पोर्ट। ये है यहाँ का छोटा सा पोर्ट। यहाँ पे हम कल इसको इस्तेमाल करेंगे और यहाँ से हम जाएंगे वो उधर की तरफ एक आपको आइलैंड दिख रहा होगा, उस आइलैंड पे जिसका नाम है फ्लोरेस।
अच्छा, ये गांव इतना छोटा है कि कब शुरू होके ख़त्म हो गया समझ में ही नहीं आया, सब जगह एक एक। अच्छा, एयरपोर्ट से गिनती के 2 ही मिनट पैदल चला होता हूँ कि गांव के सिटी सेंटर में पहुँच जाता हूँ, जहाँ देखने को मिलता है ये गांव का इकलौता स्कूल, गांव का एकमात्र पोस्ट ऑफिस, गांव का आर्टिस्टिक सेंटर, गांव का हॉस्पिटल और गांव की ये चौपाल जहां गांव के बूढ़े बुजुर्ग ताश की बाजी लगाते हैं। ये तो कुछ हरियाणा जैसा सुनाई नहीं दे रहा। लोकल इंटरेक्शन बहुत कम ही होती है और होगी भी कैसे जब गांव में टोटल लोग ही 384 हैं और अब दिन का टाइम है तो मोस्टली लोग काम पे भी होंगे। अच्छा, कुछ लोकल से बात करके ये पता लगता है कि इस गांव के ज़्यादातर नौजवान लोग इस एयरपोर्ट पे काम करते हैं। समझ में भी आता है क्योंकि एयरपोर्ट संभालना 2-3 लोगों का काम तो नहीं होता, चाहे फ़्लाइट्स 2 ही आती हों, लेकिन भांति भांति के ऑपरेशन संभालने के लिए ग्राउंड वर्क फोर्स तो चाहिए ही होती है। अच्छा, अब एयरपोर्ट की बात कर ही रहे हैं तो अब उस फ्लाइट का जाने का टाइम हो जाता है, तो मैं फिर से एक ऊंची सीट पकड़ लेता हूँ। अब थोड़ी ऊंची पहाड़ी पे बैठकर सो that फिर से प्लेन स्पॉटिंग कर पाऊँ और आपको भी दिखा पाऊँ।
ये रहा एयरपोर्ट, ये रही हमारा जहाज़, ये टेक ऑफ करने वाला है।
बढ़िया प्लेन का नज़ारा लेते हुए अब रुख करता हूँ मैं गांव की इकलौती बेकरी की तरफ।
इस गांव की एकमात्र बेकरी, इसको बोलते हैं पदारिया। <laughs> ये भी बंद मिली क्योंकि इसका टाइम भी होता है, सिर्फ ये हफ्ते में 5 दिन खुलती है और 12 बजे तक, दोपहर के 12 बजे तक। बैड लक भाई जी।
ये भी बंद। अब आखिरी उम्मीद बचती है गांव की एकमात्र दुकान पे।
फाइनली आज ये स्टोर ओपन मिल गया है। ये एक दुकान है, छोटी सी सुपर मार्केट है। जरा इसके अंदर चलते हैं और अपना खाने पीने का और भी कुछ ज़रूरत का सामान है वो भी ले लेता हूँ। कोशिश करते हैं कि अगर हमारे यहाँ पे गैस सिलेंडर मिल जाए, बुटेन का जो सिलेंडर है कैंपिंग कुकिंग के लिए, वो मिल जाएगा तो मज़ा ही आ जाएगा। नहीं तो सिर्फ खाने पीने का जुगाड़ करते हैं, ब्रेड वगैरह ले लेते हैं। europe के सबसे छोटे गाँव में इतनी बड़ी सुपर मार्केट की उम्मीद नहीं की थी। देख लो भाई, काफ़ी बड़ी सुपर मार्केट है। देखते हैं क्या कुछ सामान मिल पाता है। Yeah, I am very excited in this supermarket of smallest village, smallest island in Europe. बात करें चीज़ों के रेट की तो लोग लगभग चीज़ें मतलब सेम प्राइस जो पोर्टुगल मेनलैंड है उससे लगा लो 30-40% महंगी होंगी, मतलब 1.5 गुना लगा लो। जैसे दूध हो गया, अपने लिए वाइन, साथ में जूस लिया, बिस्किट, कुछ फ़िश ले ली, टूना फ़िश, कुछ स्प्रेड ले लिया, और ये हो गया हमारी जैम। अब जो ये 30 यूरो लगा के इतना सारा राशन पत्ता ख़रीदा है, अब मौका आ गया है, अब टाइम आ गया है कि इससे कुछ बना लिया जाए। तो अभी सारा सामान मैंने यहाँ ला के अपने टेबल पे इकट्ठा कर लिया है। तो यहाँ पे मैं सोच रहा हूँ कि चलो, क्योंकि अभी गैस वहाँ पे आग तो मैं लगा नहीं सकता क्योंकि अभी दिन का भी टाइम है और मुझे लकड़ियाँ भी तोड़ के लानी पड़ेगी जंगल से, और बार बार आग लगाने का सिस्टम थोड़ा झंझट का भी होता है क्योंकि थोड़ी दिक्कत रहती है। तो मैंने सोचा कि अभी के लिए मैं थोड़ा लंच के लिए कुछ सैंडविचेस बना लेता हूँ। सैंडविच के लिए मेरे पास सामान मैं पूरा ले ही आया था। हमारे पास ब्रेड आ गई है, फिर हमारे पास अचार है, शेज़वान चटनी है, चीज़ मैं ले आया था, और साथ में इधर हमारे पास ये है सार्दिनिया, ये यहाँ की फ़िश होती है, पोर्टुगल की फ़िश होती है, और ये है हमारे पास टूना। तो इस टाइप का कुछ पैकेज फूड आपको मिल जाता है जो यूज़ कर सकते हैं हमारे कैंपिंग में। काफ़ी हेल्दी भी हो जाता है। फ़िश हमेशा से हेल्दी होती है, तो फ़िश से हमारा काफ़ी हमारे को हेल्थ प्रोटीन मिल जाएंगे। फिर हमारे पास चीज़ भी है, हालांकि चीज़ बहुत हेल्दी नहीं होती है लेकिन काम सार देगी अभी के लिए। और कुछ मेरे पास मैं ये भी ले आया था, ये हमारे पास ककाओ क्रीम है, मतलब चॉकलेट क्रीम होगी, और ये हमारे पास होगी जैम, मिक्स फ्रूट जैम होगी। तो इन सब चीज़ों से इससे हम एक स्वीट सैंडविच बना लेंगे, इससे हम एक अपना चटपटा सैंडविच बना लेंगे। चटपटा बनाने के लिए हमारे पास अचार और शेजवान चटनी है इसे, जो डेफिनेटली इसको चटपटा बना ही देगी।
तो ये हो गया हमारा सैंडविच तैयार। इसके अंदर मस्त अपना सामान डाल दिया, मस्टर्ड सॉस भी आ गई। चीज़ मैंने ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कर रहा हूँ ताकि यूज़ हो जाए, क्योंकि काफ़ी बड़ा पैकेट है, नहीं तो ख़राब हो जाएगा, क्योंकि इसको फ्रिज में रखना पड़ता है। और टूना यूज़ कर ली। कुछ सैंडविच मैं अभी के लिए बना लूँगा, 2 सैंडविच अभी के लिए हो गए, 2 सैंडविच हमारा डिनर के लिए भी तैयार हो जाएंगे।
तो अभी तक तो जुगाड़ करके खाना पीना चल ही रहा है europe के सबसे रिमोट आइलैंड पे, लेकिन देखते हैं कब तक चल पाएगा। रही बात इंडियन कनेक्शन की, तो उसके लिए 12 किलोमीटर पैदल चलकर एक पहाड़ी पर जाना पड़ेगा। अभी कुछ खा पी के कुछ एनर्जी जनरेट कर लूँ, फिर अगले वीडियो में आपको उस इंडियन कनेक्शन के राज भी दिखाएंगे। बाकी I hope आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। एक लाइक तो बनता है, बाकी कमेंट करके बता देना कि क्या अच्छी बात है और क्या गुंजाइश है। बाकी फिर से मुलाकात हो ही जाएगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, sayonara.